नमस्कार वेब दुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और वेज़े डालते हैं अचकी प्रमूख खबरों पर युनान नहीं चुका हैं MF का कर्ज बना डिफॉल्टर देश युनान अंतराश्टिय मुद्राकोश के 1.7 अरब डॉलर के रुन का भुकतान नहीं कर पाया और वह कर्ज भुकतान में चूक करने वाला पहला विक्सित देश बन गया है MF के प्रमक्ता गेरी राइस ने कहां कि मैं पुष्टी करता हूँ कि युनान को MF के जिस बकाया 1.2 अरब SDR का भुकतान करना था वह प्राप तो नहीं हुआ उन्होंने कहां कि हमने अपने कारेकारी बोर्ट को सुचित कर दिया है कि युनान ने भुकतान नहीं किया है और वह इस बकाया राशी के भुकतान के बाद ही IMF से वित्यम मदद ले सकता है युनान को अंतराष्टिय समाय अनुसार शनिवार राद 10 बजे तक भुकतान करना था ललित मोदी का सोनिया वरुन गांधी पर बड़ा खुलासा IPL के पूर्व कमिशनर ललित मोदी ने अब कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और भाजपा सांसत वरुन गांधी को लेकर एक बड़ा खुलासा करते हुए कहा कि उन्होंने सोनिया की बहन के माध्यम से काम कराने के बदले 60 मिलियन डॉलर की मांग की थी हाला कि वरुन गांधी ने ललित मोदी के इस दावे को खारीज कर दिया है मंगलवार देर रात किये गए ट्विट में ललित मोदी ने लिखा कि कुछ साल पहले वरुन गांधी लंदन में उनके आवास पर आए और उन्होंने सोनिया गांधी के साथ सभी मामलों का निप्टारा कर देने का आश्वासन दिया वरुन चाते थे कि मैं इटली में रह रही उनकी चाची की बहन से एक बार मिल लूँ इसके बाद एक कॉमन फ्रेंड के जरी हमने उनसे संपर्ग भी किया था पंकजा मुंडे पर लगा एक और गंभीर आरोप माराष्टगी मंतरी पंकजा मुंडे पर चिक्की घुटाले के बाद एक और गंभीर आरोप लगा है रागपा ने पंकजा मुंडे पर जालना जिले में एक बान के निर्मान का ठेका देने में नियमों का उनलंगन करने का आरोप लगाया है राखपा प्रवक्ता नवाब मलिक ने कहां कि परभानी में चेक डेम बनाने का ठेका भाजपाने गणबंदन की सहयोगी, राश्टिय समाजपक्ष के नेता तदा मुंडे परिवार के करीबी रतना कर गुट्टे की कमपनी को दिया गया उन्होंने कहां कि गुट्टे की कमपनी को इसी साल फरवरी में ई निवीदा की प्रक्रिया में अयोग्य करार दिया गया था लेकिन उनको ठेका मिला क्योंकि वह मुंडे परिवार के करीबी है